नमस्कार। आज का हमारा मुख्य विषय है अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्र के अंतर्गत अनुकूलतम प्रशुल्क। मैं Dr Shailendra Kumar Singh, राजकीय महाविद्यालय भतरोज खान, अल्मोड़ा। अनुकूलतम प्रशुल्क का तात्पर्य सबसे पहले हम जानेंगे। हम जानते हैं कि प्रशुल्क जब कोई दे, कोई वस्तु या सेवा देश से निर्यात या आयात की जाती है तो उस पर लगने वाला कर प्रशुल्क कहलाता है। मान लीजिए हम एक पेन आयात करते हैं, पेन दस रुपए की है, हमारी घरेलू मार्केट की पेन ग्यारह रुपए की है। हमने आयात की जाने वाली वस्तु पर पाँच रुपए का प्रशुल्क लगा देते हैं। अब हमारे पास आयातित वस्तु का मूल्य पंद्रह रुपए हो जाता है। अतः हम अपने घरेलू बाजार में इसे पंद्रह रुपए में बेच सकते हैं। परिणाम स्वरूप लोग घरेलू वस्तुओं की मांग बढ़ा देते हैं। इस प्रकार प्रशुल्क घरेलू उद्योगों को प्रोत्साहन देने के लिए भी लगाया जाता है। वहीं दूसरी तरफ प्रशुल्क का टारगेट ये होता है कि हम अपने घरेलू देशों के उद्योगों को संरक्षण ज्यादा प्रदान, प्रदान करें और साथ ही साथ विदेशों से वस्तुएँ कम लें। तो सीधा तात्पर्य है, प्रशुल्क का तात्पर्य आयातित एवं निर्यातित वस्तु पर लगने वाले कर को हम प्रशुल्क कहते हैं। प्रशुल्क के बाद वस्तु का मूल्य पहले से अधिक हो जाता है, अर्थात मूल्य अधिक हो जाने का तात्पर्य यह होता है कि लोग आयातित वस्तु की मांग कम कर देते हैं। अब हम अनुकूलतम प्रशुल्क की गणना करते हैं। अनुकूलतम प्रशुल्क का तात्पर्य है कि जब हम प्रशुल्क लगाते हैं तो उसके परिणाम स्वरूप दो प्रभाव जनरेट होते हैं। पहला, प्रशुल्क के कारण व्यापार की शर्तें हमारे अनुकूल हो जाती हैं, अर्थात the ratio between export and import will be favour to us. हमें कम वस्तुएँ देना पड़ता है और बदले में ज्यादा वस्तुएँ प्राप्त होने लगती हैं। इसको कहते हैं व्यापार की शर्तों का अनुकूल हो जाना।
तो प्रशुल्क के कारण पहला प्रभाव यह होता है कि व्यापार की शर्तें हमारे अनुकूल हो जाती हैं। वहीं प्रशुल्क के कारण दूसरा प्रभाव भी जनरेट होता है, इससे व्यापार की मात्रा पहले से कम हो जाती है। व्यापार की मात्रा कम होने से इसे निगेटिव इफ़ेक्ट कहते हैं। व्यापार की शर्तें अनुकूल हो जाना इसे पॉजिटिव इफ़ेक्ट कहते हैं। अनुकूलतम प्रशुल्क वो सिचुएशन है, वो स्थिति है जहाँ पर धनात्मक प्रभाव सबसे अधिक हो जाए और ऋणात्मक प्रभाव सबसे कम हो जाए। अर्थात व्यापार की शर्तें हमारे सबसे अच्छी या बेटर कंडीशन में हो जाए और व्यापार की मात्रा भी ज़्यादा कम न होने पाए, उस प्रकार के प्रशुल्क को हम अनुकूलतम प्रशुल्क की संज्ञा देते हैं। तो अनुकूलतम प्रशुल्क में समाज का कल्याण सबसे ज़्यादा होता है, कम्युनिटी वेलफेयर सबसे ज़्यादा होता है। इसलिए कभी भी एक देश को लगातार व्यापार की शर्तें अनुकूल करने के लिए प्रशुल्क नहीं लगाना चाहिए। प्रशुल्क तब तक लगाना चाहिए जब तक कि व्यापार की शर्तें उसके अनुकूल होती जाएँ, लेकिन व्यापार की मात्रा बहुत कम न होने पाए। आइए हम इसे रेखा चित्र के माध्यम से और अधिक स्पष्ट करते हैं। यहाँ पर हम रेखा चित्र में अनुकूलतम प्रशुल्क को और विस्तार से समझेंगे। आधार अक्ष पर इंग्लैंड के क्लाथ को लिया गया है। इंग्लैंड क्लाथ के उत्पादन में श्रम विभाजन विशिष्टीकरण करता है। साथ ही साथ जर्मनी के लिनन को वाई एक्स पे लिया गया है। दोनों की व्यापार शर्तें ए बिंदु पर संतुलन में है, अतः इंटरनेशनल प्राइस लाइन हमारे पास प्राप्त हो जाती है ओ ए। इस प्रकार हमारे पास प्राप्त त्रिभुज ओ सी ए है, ओ सी ए है। इंग्लैंड कपड़े का इतना एक्सपोर्ट करता है, बदले में लिनन का इतना, यानी लिनन कपड़े का ज़्यादा मात्रा एक्सपोर्ट करता है, बदले में लिनन कम मात्रा में प्राप्त करता है। इस प्रकार इंग्लैंड का community indifference curve I C one A बिंदु पर है। अब इंग्लैंड tariff लगाकर व्यापार की शर्तों को अपने फेवर में करना चाहता है, जिसके परिणाम स्वरूप उसका कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व और ऊपर की ओर जा सके और अनुकूलतम प्रशुल्क की दर प्राप्त कर सके। मान लीजिए कि इंग्लैंड tariff लगाता है और tariff लगाने के परिणाम स्वरूप उसका प्रस्ताव वक्र कुछ ऐसे हो जाता है। जब प्रस्ताव वक्र ये हो जाता है, तो हम इसका नाम दे देते हैं ओ ई वन। हमारे पास नई अंतर्राष्ट्रीय मूल्य रेखा प्राप्त होती है I P L one. अब देखिए अंतर्राष्ट्रीय मूल्य रेखा ऊपर की ओर शिफ्ट हो गई, यानी इंग्लैंड के आधार अक्ष से दूर हट रही है, मतलब कि इंग्लैंड के लिए व्यापार की शर्तें अनुकूल हो गई हैं। जब हम ए वन पॉइंट को आधार अक्ष से मिलाते हैं तो हमारे पास नया व्यापार त्रिभुज प्राप्त होता है ओ सी वन ए वन। अब देखिए इंग्लैंड कपड़े का एक्सपोर्ट करता है और लिनन का इंपोर्ट करता है। The ratio between cloth and linen decline हो गया। अब इंग्लैंड को देखिए कि कम मात्रा में क्लॉथ देना पड़ता है और थोड़ा सा अच्छे रेशियो में लिनन प्राप्त होने लगा है, लेकिन व्यापार त्रिभुज का रेशियो जो कि पहले था उसके रिस्पेक्ट में इसका एरिया कम हो गया है। The area of triangle O C one A one क्या हुआ है, ट्रेड ट्रायंगल है। इस ट्रेड ट्रायंगल का एरिया जो है वो पहले से इसके रिस्पेक्ट में कम है, अर्थात व्यापार की मात्रा कम हो गई है। कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व सोसाइटी में इंप्रूव होकर के सी I one हो गई है, सी आई टू हो गई है, अर्थात कम्युनिटी का इंडिफरेंस कर्व ऊपर की ओर शिफ्ट कर गया है। अर्थात जिस अनुपात में हमारे पास इंटरनेशनल प्राइस लाइन में चेंज हुआ है उस अनुपात में ट्रेड की मात्रा में चेंज नहीं हुआ है, जिसके कारण पॉजिटिव कंडीशन हमारे ज्यादा फेवर में हुई है और निगेटिव कंडीशन उतनी फेवर में नहीं हुई, इसलिए हम ऑप्टिमम की तरफ बढ़ते हैं। इंग्लैंड पुनः tariff लगा देता है। जब इंग्लैंड पुनः tariff लगा देता है तो इंग्लैंड का प्रस्ताव वक्र शिफ्ट होकर के कुछ यहां पर हो जाता है। अब नया हमारे पास पॉइंट ई टू हो जाता है, ई से हमारे पास ई टू हो जाता है। नई अंतर्राष्ट्रीय मूल्य रेखा हमारे पास कुछ ऐसी हो जाती है, I P L two हो जाती है। नया संतुलन बिंदु हमारा ए टू हो जाता है। हमारे पास नया ट्रेड ट्रायंगल हो जाता है ओ सी वन ए टू। अब हमारे पास trade triangle O C one O C two A two प्राप्त हो जाता है। ये नया ट्रेड ट्रायंगल है। नया ट्रेड ट्रायंगल में ये है कि इसका एरिया इन दोनों के एरिया से कम हुआ है, अर्थात अब इंग्लैंड कम मात्रा में एक्सपोर्ट करता है और ज्यादा रेशियो में इंग्लैंड जर्मनी से लिनन प्राप्त करता है। और हमारे पास इंटरनेशनल प्राइस लाइन ऊपर की ओर शिफ्ट हुई है जो इंग्लैंड के आधार अक्ष से दूर हटती गई है। इसका तात्पर्य यह है कि हमारा व्यापार की शर्तें फेवर में हुई है। कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व की अगर हम बात करते हैं तो कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व देखिए और ऊपर की ओर गया है। कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व देखिए पहले सी I one था, फिर सी आई टू हुआ, फिर सी आई थ्री हमारे पास हो जाता है। इस प्रकार कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व लगातार ऊपर की ओर जा रहा, अर्थात इस tariff के लगाने के कारण इंग्लैंड की टर्म ऑफ़ ट्रेड में ज़्यादा पॉजिटिव परिवर्तन हो रहा है, जबकि व्यापार का जो रेशियो है वो कम तेज़ी से परिवर्तित हो रहा, इसलिए हम ऑप्टिमाइजेशन की तरफ़ जा रहे हैं। लेकिन इंग्लैंड पुनः tariff लगा देता है। जब इंग्लैंड पुनः tariff लगाता है ताकि व्यापारिक शर्तें और फेवर में हो जाए, हमें कम रेशियो में क्लॉथ देना पड़े और ज़्यादा रेशियो में लिनन प्राप्त हो। जब tariff और लगाता है तो यहाँ पर हमारे पास नया पॉइंट ई थ्री प्राप्त होता है। ये नया प्रस्ताव वक्र है, हमारे पास नया संतुलन बिंदु ए थ्री प्राप्त होता है। अब हमने क्या किया कि इसको हमने ओरिजिन मूल इक्विलिब्रियम पॉइंट से मिला दिया। ये नई अंतरराष्ट्रीय मूल्य रेखा होती है और इस मूल्य रेखा का नाम आईपीएल थ्री रख देते हैं। हमारे पास जो व्यापार त्रिभुज हो जाता है वो ओ सी थ्री व्यापार त्रिभुज हमारे पास हो जाता है ओ सी थ्री और ए थ्री हो जाता है। अब हम देखिए बहुत कम रेशियो में क्लॉथ का एक्सपोर्ट करते हैं, बहुत अधिक रेशियो में इंग्लैंड से लिनन की मात्रा इंपोर्ट करते हैं। लेकिन व्यापार त्रिभुज का एरिया बहुत कम हो जाने के कारण हमें नुकसान उठाना पड़ता है और हम ऑप्टिमम दशा से नीचे की ओर आ जाते हैं। कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व जो होता है आईसी थ्री से डिक्लाइन करके आईसी फोर पे आ जाता है। देखिए सबसे ऑप्टिमम पॉइंट ये था। तो इस प्रकार हम देखते हैं क्या कि अगर इंग्लैंड लगातार tariff लगाता जाएगा, लगातार tariff लगाने से उसका उसका जो पॉजिटिव फ़ेज़ है वो खत्म हो जाता है। पॉजिटिव फ़ेज़ खत्म हो जाने के कारण निगेटिव फ़ेज़ ज़्यादा हो जाता है, पॉजिटिव फ़ेज़ कम हो जाता है, जिससे कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व पहले की अपेक्षा नीचे आ जाती है। इस प्रकार हम संतुलन बिंदु ए, संतुलन बिंदु ए वन, संतुलन बिंदु ए टू और संतुलन बिंदु ए थ्री, इन चारों बिंदुओं को डिस्कस करते हैं तो देखते हैं क्या है कि ए की अपेक्षा ए वन बेस्ट कंडीशन है, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव फ़ेज़ ज़्यादा अच्छा है जबकि निगेटिव फ़ेज़ उतना प्रभावी नहीं है, इसलिए कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व ऊपर की ओर उठा। ए से ए वन से बेटर कंडीशन ए टू है, क्योंकि यहाँ पर भी हमारे पास जो धनात्मक सकारात्मक चीजें थी, यानी हमारे पास आईपीएल का ऊपर की ओर जाना और ट्रेड का रेशियो कम होना, उसके रिस्पेक्ट में पॉजिटिव रेशियो ज्यादा था और निगेटिव रेशियो कम है, इसलिए कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व और ऊपर की ओर गई। लेकिन इसके बाद ए टू के बाद जब हमने tariff लगाया तो हम ए थ्री पर आते हैं। यहाँ पर प्रशुल्क का निगेटिव पहलू ज़्यादा प्रभावी हो जाता है और धनात्मक पहलू कम प्रभावी हो जाता है, जिससे कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व डिक्लाइन हो जाती। इस प्रकार हम कहेंगे कि ए टू ही ऑप्टिमम प्रशुल्क है, अतः सरकार को प्रशुल्क की मात्रा ओ ई थ्री पर ही रहना चाहिए और व्यापार का जो मात्रा है, व्यापार त्रिभुज ओ सी टू ए टू ही रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कम्युनिटी इंडिफरेंस कर्व सबसे ऊँचा हो जाता है। अतः ऑप्टिमम प्रशुल्क के अंतर्गत हमें इस पॉइंट को अपनाना चाहिए। धन्यवाद।